Hello viewers, welcome back to my channel and today we are going to learn number line. But before starting this video, I want to tell the new viewers, जो न्यू व्यूअर्स हैं हमारे, जो हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, उनसे मैं बता दूँ कि मैं जितनी भी एक्टिविटीज या लर्निंग वीडियोस हैं मेरे, वो मल्टी सेंसरी जो बच्चों के सेंसेस हैं उनको यूज करके कैसे उनको पढ़ाना है वो बताती हूँ। जैसे मेरे वीडियोस में आपने देखा होगा कि कार्ड्स रहते हैं फोनिक, अगर मैं पढ़ा रही हूँ तो फोनिक कार्ड्स मैंने यूज करे हैं, एक्शन कार्ड्स और एक्टिविटीज भी रहती है, जिसकी वजह से कि बच्चे का जो सेंसरी सिस्टम है वो कनेक्ट हो जाता है। और जो सेंसरी प्ले अगर हम लोग यूज करते हैं तो बच्चे का language development, cognitive growth, fine and gross motor जो डेवलपमेंट है और problem problem solving skills, social interaction और सब डेवलप हो जाता है। और जिसकी वजह से कि बच्चे को आगे की जो लर्निंग टास्क है, आगे आने वाली जो क्लासेस में लर्निंग टास्क जो है वो उनको सॉल्व करना बहुत इजी हो जाता है। और इतना ही नहीं, ये जो मल्टी सेंसरी एक्टिविटीज जो मैं यूज करती हूँ वो क्यूरियस और एंशियस जो बच्चे रहते हैं, जो ज्यादा एंशियस रहते हैं उनको और फ्रस्ट्रेटेड बच्चे को भी एकदम काम डाउन कर देती है एक्टिविटीज। इसीलिए हम मल्टी सेंसरी जो है वो मेथड यूज करते हैं। और मेरे ज्यादा सब वीडियोस में मैं कार्ड्स और दूसरी चीजें यूज करती हूँ लर्निंग के लिए। तो आप जरूर ये वीडियोस देखिए और इनको यूज कीजिए। बच्चों को जो लर्निंग उनकी डिफिकल्टीज है वो भी आप देखेंगे बहुत हद तक उनकी रिड्यूस हो जाएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Today we are going to learn number line. Number line में मैं बताते चलूं आपको कि numberline में हम बिफोर एंड आफ्टर नंबर भी कर सकते हैं, addition एंड subtraction भी कर सकते हैं, multiplication के लिए भी यूज कर सकते हैं, division के लिए और मिसिंग नंबर्स के लिए। जिन बच्चों को मिसिंग नंबर्स या बिफोर एंड आफ्टर नंबर समझ में नहीं आते, अक्सर बच्चों को बिफोर नंबर में बहुत कंफ्यूजन होता है, तो अगर आप numberline यूज करेंगे तो उससे जो बच्चे की डिफिकल्टी है वो बहुत अच्छे से बच्चे को कॉन्सेप्ट उसका क्लियर हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने इस तरीके की ये numberline बनाई है और इसमें मैंने एक बीट डाल दिया हुआ है।
हम लोग अगर addition करते हैं तो राइट हैंड पे जाते हैं और subtraction करते हैं तो लेफ्ट हैंड पे जाते हैं। तो इस तरीके की numberline से बच्चे टच करके जब वो खुद करते हैं तो यही चीजों को हम लोग मल्टी सेंसरी एक्टिविटीज कहते हैं। और इससे बच्चे, सब बच्चों को अगर बुक में दिखा कर करेंगे तो वो आ, सब बच्चे ऐसे नहीं होते कि जल्दी से लर्न कर ले। अगर एक्टिविटीज, मल्टी सेंसरी एक्टिविटीज रहेंगे तो बच्चों को बहुत इजी हो जाता है। एंड बिलीव मी, बहुत आपका जो ये रहेगा पढ़ाने का जो काम रहेगा वो भी फिफ्टी परसेंट आप देखेंगे कि आपका काम भी बहुत जल्दी पढ़ाने का जो है वो आपको आसान हो जाएगा और बच्चे के लिए भी आसान हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं numberline पे पहले हम लोग addition कैसे करते हैं। This is our number line. यहाँ पे जाएंगे तो हम लोग स्मॉलर, ग्रेटर नंबर मिलेंगे और इस साइड पे हमको स्मॉलर यानी माइनस में जाएंगे, ठीक है। तो टू प्लस थ्री, ठीक है, तो हमारा टू नंबर यहाँ पे है numberline में, वन एंड टू, ठीक है। अब बच्चे को उसमें थ्री और प्लस करना है तो हम लोग कैसे सिखाएंगे कि this is where is two on the number line. First ask your child to point the number on the number line which is here. Like for example, two is here, so the child will uh, point out, okay, okay, this is number two. Now we have to add three more in the uh, three more, ठीक है। तो this is two. Now we will add one, two and three. Now where have we have reached? Number five. two plus three, five. ठीक है, तो इस तरीके से बच्चे को इजी हो जाएगा। अगर दूसरा तरीका क्या है, टेक जंप्स। जैसे टू में अभी हमको थ्री और ऐड करने हैं, two number is here, now we will take three jumps, one, two and three. So we have reach to number five. So two plus three is five. Addition. Okay, this is number line, and when we add on number line, this is number two. Ask the child to point out number two or whatever the number is, and how many we have to add? three. So we'll take three jumps or we will move to the right side. We will move our bead uh, three uh, to the three count, one, two and three, or we'll take three jumps, one, two and three. So we have reached number five. two plus three is five. Next we have number line subtraction. We'll use number line, but this time we will use for subtraction, यानी माइनस के लिए हम लोग यूज करेंगे।
सेम नंबर, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बच्चे को अभी सिक्स माइनस टू करना है। फर्स्ट हम लोग पॉइंट आउट करने बच, बोलेंगे बच्चे को कि where is number six. Okay, this is number six and now we have to minus two. इसमें से हमको टू माइनस करेंगे। So will take the backward jump. हम लोग बैकवर्ड यानी पीछे की तरफ आएंगे जब हमको माइनस करना है, ठीक है। अ, तो numberline पे आ, हम लोग आ गए। Now will take two jumps back, one and two. We have reach number four, one and two. So six minus two is four. Six is here, we'll minus two, so we'll reach number four. Again हम लोग अगर, अ, ऑब्जेक्ट्स बता रहे हैं तो सिक्स ऑब्जेक्ट्स ड्रॉ करेंगे, उसमें से टू कट कर देंगे and remaining are four. So this is subtraction on number line. Now we will do multiplication with the help of number line. Three into two, ठीक है, three multiplied by two, we have to take three jumps of two. Two के हमको थ्री जंप्स लेने हैं, जैसे one two one two and one two. हमने टू के नंबर पे स्किप किया है और हम लोग पहुंच गए हैं, थ्री जंप्स लिए हैं टू के स्किप पे, ठीक है। So two into three is six. Objects में बताना है तो ऐसे बताते हैं हम लोग थ्री ग्रुप्स बनाएंगे। एक ग्रुप में हम लोग टू ऑब्जेक्ट्स रखेंगे, one two three four and five six. Three groups of two objects. Three into six, uh, three into two is six. We'll take three jumps, one two, again three four and five six. One two three four five six. Three jumps of two number. Two number के स्किप पे हमको थ्री जंप्स लेने हैं। टू नंबर के स्किप पे मतलब टू नंबर्स को स्किप करके थ्री जंप्स लेने हैं, यानी पहले हमने नंबर जीरो से सीधा टू पे स्किप, अ, जंप किया, फिर टू से दो नंबर स्किप करके हमने फोर पे जंप किया, फिर फोर से स्किप करके हमने सिक्स नंबर पे जंप किया। Three into two is six. Again objects बताने हैं तो हम लोग थ्री ग्रुप्स बनाएंगे, थ्री, अ, कॉलम्स ड्रॉ करेंगे या बॉक्स ड्रॉ करेंगे और हर एक बॉक्स में हम टू ऑब्जेक्ट्स डालेंगे और फिर बच्चे को काउंट करने बोलेंगे। थ्री बॉक्स है और हर एक बॉक्स में टू ऑब्जेक्ट्स है, तो three into two is six, one two three four five six. So this way we will use number line for multiplication. Objects के साथ में भी बताती हूँ आपको। जैसे मैंने टू बीड्स लिए हैं, one two three four and five six. Three group, three groups बनाए हैं मैंने। हर एक ग्रुप में टू ऑब्जेक्ट्स है, one two three four five six, three two जा सिक्स। ओके, सो इस तरीके से मल्टी सेंसरी, इनको मल-, इसको मल्टी सेंसरी एक्टिविटीज कहते हैं, जहां पे बच्चे टच करके और फील करके, अ, प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। अ, मल्टी सेंसरी एक्टिविटीज मैं आपको बता दूं प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स के लिए भी बहुत, अ, यूजफुल है। नेक्स्ट जो है वो numberline पे ही यूज करके division करना कैसे सिखाएंगे हम लोग। This is our number line, six divided by two, ठीक है, सिक्स डिवाइडेड बाय टू। तो अभी हमको सिक्स को टू पार्ट्स में डिवाइड करना है। अगेन numberline पे सिक्स है, हमको उसको टू पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो पहले तो हम चलेंगे जीरो से, अ, one two, one two three and one two three, मतलब हमको दो division करने हैं। तो पहला जो division होगा वो हमारा थ्री पे होगा और दूसरा division थ्री पे होगा। अगेन मैं आपको बीट्स के साथ बता दूं, सिक्स को हमको डिवाइड करना है, तो ये हमारे सिक्स ऑब्जेक्ट्स हैं, सिक्स ऑब्जेक्ट्स हैं। तो अभी हम इसको टू पार्ट्स में कैसे डिवाइड करेंगे, एक थ्री का पार्ट यानी सिक्स का जो हाफ है वो थ्री है, तो हम उसको हाफ हाफ में डिवाइड कर देंगे, तो दो पार्ट्स उसके बन जाएंगे, यानी three divided by two, uh, six divided by two, तो एक ग्रुप में थ्री ऑब्जेक्ट्स आ जाएंगे। Six divided by two is equal to three, six divided by two, देखिए ग्रुप्स में बताया हुआ मैंने, six divided by two three, one two three and one two three.
Six divided by two is equal to three. ठीक है, यहाँ पे numberline पे भी देख लीजिए आप, अगेन वापस से numberline यूज करके ये सिक्स नंबर है। Ask the child to point out number six. Now we have to divide six number into two parts. Two parts में डिवाइड करना है तो कैसे करेंगे, जीरो टू थ्री, सिक्स का जो हाफ है वो थ्री है, one two three and again one two and three. तो six divided by two is three. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मेरा मोटो है कि easy learning and holistic development of your child. Thank you for watching.